जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, शास्त्रों में कार्तिक मास को सबसे उत्तम मास माना गया है। मतलब वर्ष भर में जो बारह मास होते हैं, उन बारह मासों में सबसे ज्यादा उत्तम, सबसे अधिक पवित्र, सबसे पावन और सबसे अधिक पुण्य फल देने वाला जो मास माना गया है वो है कार्तिक मास। भगवान श्री हरि विष्णु को अत्यंत ही प्रिय है मास ये, और ऐसा माना जाता है शास्त्रों के अनुसार कि जो हम वर्ष भर में जितना भी जप तप इत्यादि करते हैं, मंत्रों का जप करें या पवित्र नदियों में स्नान करते हैं, दान करते हैं, मतलब कितनी भी तपस्या, कितने भी पुण्य फल जो हम वर्ष भर में अर्जित करते हैं, उनसे कहीं अधिक पुण्य फल मात्र कार्तिक मास में भगवान श्री हरि विष्णु के पूजन से, ब्रह्म मुहूर्त में उठकर गंगा जल में स्नान करने से या तुलसी पूजन से, शालिग्राम के पूजन से प्राप्त होता हो जाता है। क्योंकि कार्तिक मास में किए गए जो जप तप मंत्र इत्यादि होते हैं, इनका फल कई गुना होकर प्राप्त होता है और अक्षय फल की प्राप्ति होती है। अक्षय फल मतलब जो भी हम इस महीने में मंत्र जप करते हैं या फिर कोई भी शुभ कर्म करते हैं, पवित्र नदी में स्नान करें, तुलसी पूजन करें, Deepdan करें, इन सब का पुण्य फल अक्षय होता है। इनका पुण्य फल जो होता है शुभ फल के स्वरूप में हमें जन्म जन्मांतर तक प्राप्त होता रहता है। और किसी भी प्रकार की कोई कामना हो, अगर कार्तिक मास में आप कोई भी एक नियम धारण करके भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करते हैं तो ये कोई भी आपकी कामना हो बहुत शीघ्र पूर्ण हो जाती है, क्योंकि शीघ्र ही फल देने वाला जो मास माना गया है वो कार्तिक मास माना गया है। तो इस महीने में भक्त अपनी इच्छा, अपनी सामर्थ्य के अनुसार जितना वो कर सकते हैं उतना वो नियम लेते हैं। और कई प्रकार के नियम होते हैं इस मास में, जैसे Deepdan करना, पीपल पूजन करना, तुलसी का पूजन करना, कार्तिक महात्म्य सुनना, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना और अन्य भी बहुत सारे नियम हैं जिस पर मैं आगे आपको वीडियो दे दूंगी। और इन नियमों में से जितना भी अधिक से अधिक नियम आप पालन कर पाते हैं उतना अधिक आपको पुण्यफल भी प्राप्त होता है। तो साधक अपनी इच्छा के अनुसार, अपनी शारीरिक क्षमता के अनुसार नियम लेते हैं और पूरे महीने कार्तिक मास में उस नियम का पालन करते हैं। फिर पूर्णिमा पर उन सभी नियमों का उद्यापन भी करते हैं। तो बहुत महत्वपूर्ण होता है ये मास। और आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि कार्तिक मास कब से शुरू हो रहा है और जो लोग कार्तिक स्नान करना चाहते हैं वो किस दिन से स्नान शुरू करें, मतलब कौन सा दिन है जिससे आप स्नान के नियम को प्रारंभ करेंगे। कार्तिक मास के जितने भी नियम होते हैं आपको उसी दिन से प्रारंभ करना होता है। और कब समापन हो रहा है इन नियमों का, यानी कि कार्तिक मास की पूर्णिमा कब होगी, इस बारे में भी बात करेंगे। और इसके अलावा आप लोगों के बहुत सारे प्रश्न आए हुए हैं महिलाओं के मुश्किल दिनों से जुड़े हुए कि किस प्रकार से हम इन दिनों में कार्तिक मास के नियमों का पालन करें, कि कार्तिक मास में अगर हम स्नान करते हैं तो क्या हम इस समय में भी स्नान कर सकते हैं, और अगर स्नान करते हैं जैसे कि पूरे महीने में हम गंगा जल डालकर स्नान करते हैं तो क्या पीरियड्स में भी हम गंगा जल डालकर स्नान कर सकते हैं। इसके अलावा अगला जो प्रश्न है आपका कि क्या पीरियड्स में भी हम कार्तिक स्नान करें तो उसका फल हमें प्राप्त होगा।
और किस प्रकार से हम Deepdan करें, अगर हम स्नान करते हैं तो Deepdan किस प्रकार से करें, तुलसी पूजन किस प्रकार से करें, पीपल का पूजन अगर हम करते हैं या फिर कथा महात्म्य जो हम पढ़ रहे हैं, भगवत गीता का पाठ कर रहे हैं, मतलब अलग अलग नियम आपने ले रखे हैं और विशेषकर दान किस प्रकार से करें। अगर हम प्रतिदिन के दान का नियम ले रखे हैं तो उस नियम को हम कैसे पालन करें, तो नियम खंडित ना हो इसके लिए हम क्या करें, तो ये समस्त जानकारी आज की वीडियो में आपको देने वाली हूँ। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिए और शेयर तो ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर पहली बार आए हैं और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर अपलोड होने वाली जो नई वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि कार्तिक मास कब से शुरू हो रहा है और स्नान हमें कब से करना है। मतलब कार्तिक स्नान का अगर नियम ले रहे हैं आप तो किस दिन से आप स्नान करेंगे। देखिए, कार्तिक मास शुरू हो रहा है 20 अक्टूबर की शाम को आठ बजकर छब्बीस मिनट से प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी कार्तिक मास की, और तब तक पूर्णिमा तिथि है, मतलब शरद पूर्णिमा जो है वो 19 अक्टूबर की शाम को 7 बजे से शुरू होकर और 20 अक्टूबर की रात्रि में आठ बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगी। तो पूर्णिमा तिथि से ही कार्तिक मास का स्नान प्रारंभ होता है। देखिए, स्नान भी कई लोग क्या करते हैं कि आश्विन मास की एकादशी से शुरू करते हैं, कि जैसे आश्विन मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी है उस दिन से स्नान का प्रारंभ करते हैं। Kartik Mass Ke Niyam वो लोग उसी दिन से प्रारंभ कर देते हैं। और इसके बाद कार्तिक मास में जो पूर्णिमा होती है, देव उठनी एकादशी, सॉरी देव उठनी एकादशी होती है, उस दिन तक वो नियम पालन करते हैं, मतलब एकादशी से एकादशी तक। और कई लोग पूर्णिमा से प्रारंभ करते हैं, तो आश्विन मास की जो पूर्णिमा होती है उस दिन से वो शुरू करते हैं स्नान और कार्तिक मास की पूर्णिमा तक वो स्नान करते हैं। तो कई लोग जो एकादशी से स्नान शुरू करते हैं, आश्विन मास की एकादशी से, उन्होंने नियम प्रारंभ कर दिया होगा। और जो लोग पूर्णिमा से प्रारंभ करेंगे नियम, उनके लिए बता दूं 20 अक्टूबर में आप स्नान करेंगे। कार्तिक पूर्णिमा का पहला स्नान जो होगा वो 20 अक्टूबर से प्रारंभ होगा और इसके साथ ही कार्तिक मास की जो पूर्णिमा है वो 19 नवंबर को है। तो 20 अक्टूबर से लेकर 19 नवंबर तक कार्तिक मास का स्नान रहेगा और 19 नवंबर को पूर्णिमा तिथि पर आप उद्यापन करेंगे। जिस प्रकार से भी आप उद्यापन करते हैं वो आगे आपको वीडियो मिल जाएगी कि किस प्रकार से कार्तिक मास का उद्यापन करना होता है। तो 20 अक्टूबर से ही हम स्नान प्रारंभ करेंगे। ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाइए और उठकर उसी दिन से जो भी आपके स्नान का नियम है, Deepdan करना चाहते हैं पीपल में या तुलसी में, जो भी आपके नियम प्रारंभ आप कर रहे हैं वो आप 20 अक्टूबर से शुरू करेंगे। तो 20 अक्टूबर बुधवार है और आज शरद पूर्णिमा है। शरद पूर्णिमा से ही हम स्नान प्रारंभ कर देते हैं और कार्तिक पूर्णिमा तक स्नान करते हैं, कार्तिक पूर्णिमा को उद्यापन करते हैं। 21 अक्टूबर से कार्तिक मास की शुरुआत हो जाएगी। तो इस प्रकार से हमें स्नान के नियम अगर लेने हैं या कोई भी कार्तिक मास से संबंधित आप नियम लेना चाहते हैं, चाहे Deepdan हो या फिर दान का नियम लेना चाहते हैं, या फिर आप कई सारे नियम, कई लोग व्रत भी धारण करते हैं, जैसे कि वो एक समय फलाहार करते हैं और एक समय तारों को देखकर, तारों को अर्घ्य देकर भोजन करते हैं। तो इस प्रकार से भी अगर आप कोई नियम लेना चाहते हैं तो 20 अक्टूबर यानी कि बुधवार से ही आप शुरू करेंगे अपने व्रत।
और अब आते हैं आपके प्रश्नों की तरफ, जिसमें पहला प्रश्न है, क्या पीरियड्स में भी हमें कार्तिक स्नान करना है? जी हाँ, बिल्कुल करना है, क्योंकि अगर आप नियम का पालन नहीं करेंगे तो नियम खंडित हो जाते हैं। जब भी हम एक कोई भी नियम प्रारंभ करते हैं तो ऐसे समय में भी हमें उन नियमों का पालन करना चाहिए। थोड़ा सा तरीका बदल जाता है, जैसे कि आप ब्रह्म मुहूर्त में ही उठेंगे, जिस समय में आप रोज उठते हैं, और स्नान भी आप उसी प्रकार से करेंगे। स्नान करने के बाद जैसे नॉर्मल दिनों में आप पूजा करते हैं, मंत्र जप करते हैं या फिर तुलसी को जल देते हैं, ये सभी कार्य जो हम नॉर्मल दिनों में करते हैं वो पीरियड्स में नहीं करेंगे। तो पीरियड्स में क्या करेंगे आप? ऐसे में आप अपने मंदिर में भगवान की पूजा नहीं कर सकते हैं, लेकिन आप अपने कमरे में बैठ जाएं, जैसे स्नान इत्यादि करने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके, और आप अपने कमरे में एक आसन डाल के बैठ जाइए। अब ये जो रोज हम पूजा के लिए आसन प्रयोग करते हैं उसका प्रयोग नहीं किया जाएगा। मतलब आप अपने कमरे में कैसे भी बैठ सकते हैं, बेड पर भी बैठ सकते हैं, और वहीं पर बैठकर आप ध्यान लगाएं भगवान का। जिस भी प्रकार से आप मंत्र जप करते हैं, कथा महात्म्य है तो ये तो आप फोन पर भी सुन सकते हैं, कोई मंत्र सुनना चाहते हैं फोन पर भी सुन सकते हैं, या मानसिक रूप से उस मंत्र का जप कर सकते हैं। और जो भगवत गीता का पाठ करना चाहते हैं या आप करते हैं प्रतिदिन, तो उसको भी आप फोन पर सुन सकते हैं, मोबाइल पर अपने। जो भी आप कथा या महात्म्य पढ़ते हैं या फिर जो आप विष्णु सहस्त्र नाम का भी पाठ करते हैं तो वो आप फोन पर सुन सकते हैं। अब रही बात कि Deepdan किस प्रकार से करें या फिर जो हम दान करते हैं वो कैसे करें, तुलसी पूजन या पीपल पूजन कैसे करें। देखिए, जो पूजा आप करते हैं, अगर आपके घर में कोई भी और व्यक्ति है जो पूजा कर सकता है, जैसे आपके पति हैं या आप फैमिली के साथ रहते हो, आपके फैमिली में और भी सदस्य हो, तो आप किसी से भी अपनी पूजा करवा सकते हैं। जैसे Deepdan कोई कर सकता है तो उससे ज़रूर करवा दीजिए। तुलसी में भी आप दीपक जलवा सकते हैं, घर में भी Deepdan आप करवा सकते हैं। लेकिन एक प्रश्न आया है अभी कि मेरे घर में कोई भी पूजा करने वाला नहीं है तो मैं किस प्रकार से करूंगी। देखिए, ऐसे में फिर होता है कि आप सिर्फ मानसिक रूप से भगवान का, जैसे मैंने बताया, आप मोबाइल का प्रयोग कीजिए पाठ सारे सुनने के लिए, कथा सुनने के लिए, और मानसिक रूप से भगवान से पूजा प्रार्थना कीजिए। फिर जब आप शुद्ध हो जाते हैं, मतलब शुद्धावस्था में जब आ जाते हैं, तब आप फिर से अपने नियम को कंटिन्यू कर सकते हैं। और Deepdan, जितने दिनों तक का आपका Deepdan छूट जाता है इस बीच में, वो Deepdan आप उतने दिए एक्स्ट्रा जला दीजिए, दीप तुलसी में भी और जैसे कि पीपल के नीचे जलाते हैं, जहाँ कहीं भी आप Deepdan का नियम ले रखे हैं, उन दीपक को आप जो पाँच दिन आपका छूट जाता है उतने दीपक आप एक्स्ट्रा महीने में किसी भी दिन जला सकते हैं। चाहे आप पूर्णिमा पर जला, जला दीजिए अगर जो बीच के दिए छूट जाते हैं तो। और घर में कोई आपके बदले में Deepdan करने वाला है, पूजा करने वाला है, तो आप उससे ज़रूर करवा दीजिए। अब बात आती है कि दान किस प्रकार से करें। दान भी उसी तरह से, अगर आपके घर में कोई करने वाला है जो दान की सामग्री आपके बदले निकाल दे तो उससे सामग्री निकलवा दीजिए, जैसे सामग्री का दान आपने करवा रखा है तो। और अगर नहीं है तो आप पैसे निकाल कर रख सकते हैं, क्योंकि पैसे में देखिए कोई दोष नहीं होता है। अन्न हम अपने हाथ से नहीं छू सकते हैं, कोई भी वस्तु हम अपने हाथ से अगर छूते हैं उस अवस्था में तो वो शुद्ध नहीं मानी जाती है, पवित्र नहीं मानी जाती है। तो इसलिए आप दान नहीं दें, क्योंकि वो दान फिर मान्य नहीं होता है। हम अपने हाथ से अगर कोई दान देते हैं तो उस दान का कोई मतलब नहीं होता है। तो हाथ से कोई वस्तु उठाकर किसी के लिए ना निकाल के रखें। आप पैसे रख सकते हैं उतने दिनों के, और फिर वो पैसे की सामग्री ही आप चाहें तो किसी को दे सकते हैं, या पैसे भी आप चाहें तो जिसको भी दान करना चाहते हैं वो आप दान कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपने सभी नियमों का पालन कर सकते हैं उस अवस्था में भी। लेकिन अगर आप इन दिनों को छोड़ देते हैं कि चलो अब पीरियड्स आ गए हैं, अब हम पूजा नहीं कर सकते हैं, तो सुबह भी नहीं उठेंगे, स्नान भी नहीं करेंगे, तो आपका नियम भी खंडित होगा और आप जो बाकी के दिनों में भी पूजा कर रहे हैं उसका भी संपूर्ण फल आपको प्राप्त नहीं होगा। तो इसलिए आप सभी नियमों को इसी प्रकार से आगे तक मतलब कंटिन्यू रख सकते हैं। अगला जो आपका प्रश्न है कि क्या हमें पीरियड्स में भी गंगा जल डालकर स्नान करना चाहिए? देखिए, गंगा में ऐसे समय में स्नान करना अच्छा नहीं माना जाता, शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए हम गंगा जल नहीं डालेंगे स्नान के जल में। लेकिन जब हम स्नान करते हैं, मन से मानकर, मन में ध्यान करके माँ गंगा का फिर स्नान करें। मन में ये मान, मान्यता रखें, अपने मन में धारणा रखें कि हे माँ गंगा, आप मेरे जल में समाहित हो, मुझे स्नान करना है। तो माँ गंगा का मन में स्मरण करते हुए, पवित्र नदियों का मन में स्मरण करते हुए आप स्नान कर सकते हैं और इससे भी आपको पवित्र नदी में स्नान के बराबर ही फल प्राप्त होता है। और अगला जो आपका प्रश्न है, कितने दिनों तक हमें पीरियड्स में पूजा नहीं करनी चाहिए? देखिए, शास्त्र कहते हैं चार दिनों तक आप अशुद्ध अवस्था में होते हो, चार दिनों के बाद मतलब पांचवें दिन आप सर धो के और देव कार्य इत्यादि के लिए शुद्ध हो जाते हो, मतलब पांचवें दिन से आप पूजा कर सकते हो। तो शास्त्रों के अनुसार हमें पांचवें दिन पूजा करनी चाहिए भगवान की, लेकिन इसमें भी अगर आप शुद्ध हो तभी, जैसे कि कई बार कई दिनों तक भी पीरियड्स रहते हैं तो ऐसे में आप पूजा नहीं कर सकते हैं। जब आप बिल्कुल साफ हो जाएं, शुद्ध हो जाएं, तब आप पूजा कर सकते हैं। अगर पांचवें दिन आप शुद्ध हैं तो आप बाल धोकर पूजा कर सकते हैं, और अगर नहीं है, मतलब छः सात दिन तक भी आपकी आपके पीरियड्स रहते हैं तो आप उतने दिनों तक मतलब देव कार्य इत्यादि ना करें, पूजा ना करें, लेकिन स्नान अपना उसी तरीके से करें जैसे मैंने अभी बताया। पूजा ना करें, जैसे हम मतलब सीधे भगवान की सेवा नहीं कर सकते हैं, सीधे उनकी मूर्ति को स्पर्श नहीं कर सकते हैं या Deepdan इत्यादि नहीं कर सकते हैं। बाकी की पूजा आप मानसिक रूप से कर सकते हैं, मानसिक रूप से आप मंत्र का जप भी कर सकते हैं। और इस तरह से अगर आप पूजा करेंगे तो आपको इस व्रत का संपूर्ण लाभ भी प्राप्त होता है। जैसे कि कार्तिक मास एक बहुत ही पावन मास है, तो किसी भी प्रकार से हमें एक एक मिनट, एक एक पल, एक एक क्षण भगवान के करीब रहना चाहिए और जिस भी तरह से संभव हो हमें भगवान की सेवा में हमेशा लगे रहना चाहिए। और अगला जो आपका प्रश्न है कि क्या इन दिनों में किए गए कार्तिक स्नान का हमें फल प्राप्त होगा? जी बिल्कुल प्राप्त होगा। हम किसी भी तरह से भगवान की पूजा करते हैं, चाहे मन से करें, तन से करें, या हम चलते फिरते भी जो भगवान के मंत्रों का जप करते हैं, भगवान को स्मरण करते हैं अपने कार्यों के दौरान भी, तो उसका भी फल हमें प्राप्त होता है। तो हमने जब कोई नियम लिया हुआ है, इस बीच में कोई ऐसी स्थिति आती है जो कि भगवान की ही बनाई हुई प्रकृति है ये, और ये एक सभी के लिए है, मतलब प्राकृतिक रूप से ही हमें भगवान के द्वारा ही इस तरीके से बनाया गया है कि हमारे साथ ऐसी प्रॉब्लम होती है। तो हम ये पाँच दिन अगर भगवान की सेवा में सीधे शामिल नहीं हो पाते हैं, उनको स्पर्श नहीं कर पाते हैं, मन से भी स्मरण करते हैं और सभी नियमों का पालन करते हैं बिना खंडित किए, तो निश्चित ही हमें इसका लाभ प्राप्त होता है।
तो मन में किसी भी प्रकार का कोई संशय न रखकर सिर्फ भगवान की सेवा में रहें और निष्काम भाव से सेवा करें। किसी भी प्रकार की कोई कामना ना हो, सिर्फ भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा चाहिए, सिर्फ भगवान श्री हरि विष्णु प्रसन्न हो, इस तरह से मन में कामना रखते हुए उनकी सेवा करें तो आपकी भी समस्त कामनाएं पूर्ण होती हैं। अगर हम कोई चीज़ मांगते हैं तो भगवान से कितना मांग लेंगे, बहुत छोटी सी हमारी दुनिया है, बहुत छोटा सा हम कुछ मांगते हैं, लेकिन जब भगवान खुद प्रसन्न होकर देते हैं तो हमें अंदाजा भी नहीं होता जितना हमें प्राप्त हो जाता है। तो निष्काम भाव से भगवान की सेवा में रहें, ठाकुर जी की सेवा करें, कान्हा जी हैं तो कान्हा जी की सेवा कीजिए, भगवान श्री हरि विष्णु के नाम का, मंत्र का, जप का स्मरण करते रहें, मन ही मन जितना हो सके करें। बहुत शीघ्र आपकी समस्त कामनाएं भी पूर्ण होती हैं। और ये महीना तो मोक्ष का द्वार माना जाता है, मोक्ष तक की प्राप्ति हो जाती है कार्तिक मास में भगवान श्री हरि की सेवा से। तो फिर हम भौतिक सुख सुविधाओं के पीछे भाग रहे हैं कि हमें इतना भी प्राप्त नहीं होगा, नहीं, सब कुछ पूर्ण हो जाता है। हम भगवान पर भरोसा रखकर पूर्ण मन से, सच्चे मन से, श्रद्धा भाव से उनकी सेवा करते हैं। तो आशा करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। और हाँ, एक और बार बता दूं, 20 अक्टूबर बुधवार से शरद पूर्णिमा से कार्तिक स्नान शुरू हो रहा है और 19 नवंबर कार्तिक पूर्णिमा तक ये स्नान रहेगा। तो इसी प्रकार से हमें स्नान के नियम लेने हैं, जितना हमसे सामर्थ्य हो उतने नियम ही हमें प्रारंभ करने चाहिए और उनका बिना किसी खंडन के निर्वाह भी करना चाहिए। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।